Hello everyone, welcome all of you to this channel. तो आज के जापानीज के brand new lecture number eight the evening star में आप सभी का स्वागत है। तो व्हाट इज Evening Star? तो मॉर्निंग स्टार क्या होता है, उसका अपोजिट है Evening Star. ठीक है, यहाँ पर ये लिखा है the evening star is the bearish counterpart of the morning pattern, morning star pattern. ठीक है, जो अगर कोई मॉर्निंग पैटर्न का वीडियो नहीं देखे हो तो जाइए, मैं लास्ट में वीडियो के लास्ट में आपके ऊपर डिस्क्रिप्शन छोड़ दूँगा, वहाँ पर क्लिक करने से आप चले जाओगे, पूरा प्लेलिस्ट आ जाएगा। ठीक है, और, और भी मैं मेरे चैनल में जाके लॉग इन करके मेरे चैनल में जाके आप सर्च कर सकते हो the evening star, the morning star, उसमें है, प्लेलिस्ट में बना चुका हूँ, प्लेलिस्ट में क्लिक कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगा वो। ठीक है, तो evening star is a top reversal. Evening star क्या होगा? अरे इवनिंग मॉर्निंग स्टार में क्या होता था, बॉटम रिवर्सल होता था, मतलब मार्केट डाउन है तो मॉर्निंग स्टार फॉर्मेशन होता था तो ये ऊपर जाता था। तो Evening Star क्या होगा ना, मार्केट ऊपर में है ऑलरेडी, लेकिन Evening Star फॉर्मेशन होने के बाद मार्केट नीचे जाएगा, तो इसके, इसके लिए इसको टॉप रिवर्सल बोलते हैं। तो जैसे मॉर्निंग स्टार में कितना टो कैंडल होते थे, तीन ठो, ये Evening Star में भी तीन ठो कैंडल है। The candle one, the first candle is a long white real body. ठीक है, ये पहला बॉडी, मार्केट तो भाई ऊपर ही जा रहा है तो व्हाइट कैंडल बन गया। इसको व्हाइट और ग्रीन जो भी बोल सकते हो, जैसे कि मैं हर एक वीडियो में बोल रहा हूँ, इसको व्हाइट और ग्रीन अलग अलग बुक में अलग अलग नाम है। तो ग्रीन को व्हाइट भी लिया जाता है और रेड को ब्लैक भी लिया, लिया जा सकता है। ठीक है, तो आपके कन्वीनियंट से आप लिखना। ठीक है, तो candle number one, the first candle is a long white real body. ठीक है, एक तो मार्केट बुलिश है, मार्केट ऊपर जा रहा है तो ऑब्वियसली ग्रीन कैंडल ही फॉर्मेशन होगा, तो व्हाइट कैंडल जो कि जिसको हमें ग्रीन बोलते हैं, तो एक तो ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन हो गया, फॉर्मेशन हुआ। फिर क्या हुआ, तभी ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, the bulls are in control, bulls लोग कंट्रोल में है, इसलिए तो मार्केट ऊपर जा रहा है। तो सेकंड कैंडल क्या हुआ, the second candle is a small real body that is a star. ठीक है, दूसरे कैंडल में एक तो स्टार फॉर्मेशन हुआ। अरे भाई स्टार फॉर्मेशन हुआ तो बुल्स लोग थोड़ा सोचेंगे कि अरे भाई स्टार तो फॉर्मेशन हो चुका है, स्टार का मतलब क्या है? स्टार मैंने जैसे कि पिछले वाले वीडियो में छोड़ा था कि स्टार का मतलब यह है कि बुल्स और बियर, बियर इक्विलिब्रियम फोर्स से ले रहे हैं मार्केट, तो न्यूट्रलाइज है मार्केट। ठीक है, बुल्स और बियर के हाथों में। तो यहाँ पर मार्केट जो ऊपर जा रहा था तो बुल्स लोग तो भाई ऐसे ही ढुक जा रहे थे, यहाँ पर गए, ये इस कैंडल में गए तो ऊपर गया, ये इस कैंडल में गए तो ऊपर गया। लेकिन ये कैंडल के बाद जो स्टार फॉर्मेशन हुआ ना, ये कैंडल बुल्स लोगों के मन में एक डाउट डाल देगा अभी एंटर करना है कि नहीं। ठीक है, और यहाँ पर बियर्स लोग सोचेंगे अरे भाई मार्केट बहुत ओवर, ओवर बॉट हो चुका है, अभी हम लोग का समय है जाने के लिए। तो बियर्स लोग तो क्या हो रहा है देखिए, देखिएगा यहाँ पर क्या हो रहा है ना, बुल्स लोग थे तो स्टार फॉर्मेशन हो गया, तो अभी बुल्स लोग सोच रहे हैं कि मार्केट में एंटर करें या नहीं। तभी थर्ड कैंडल क्या हो रहा है, the third candle is a large black real body, black, black का मतलब रेड, ठीक है, is a black real body, large black real body, ठीक है। तो तभी क्या हुआ, यहाँ पर जो स्टार फॉर्मेशन होने के बाद जो बुल्स लोग सोच रहे थे एंटर करेंगे या नहीं, यहाँ पर एक्शन ले लिए बियर्स लोग और भाई सेल करने लगे, ठीक है, सेल करने लगे। तो भाई ये कैंडल फॉर्मेशन हो गया और वो लोग अपने बुल्स के हाथों से पावर छीन लिए और मार्केट नीचे गिरा, ठीक है। ये था Evening Star. इसका कुछ पॉइंट्स देखिए। For the success of, for the success of Evening Star the third candle should deeply intrude into the first candle, ठीक है। इसका मतलब है जो थर्ड कैंडल है ना, ये जो थर्ड कैंडल है ये फर्स्ट वाले कैंडल को अच्छे से पेनिट्रेट करना चाहिए, कम से कम फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट देख लीजिए, मान लीजिए फिफ्टी परसेंट से ज्यादा हो रहा है तो भाई ये तो Evening Star है अच्छा वाला, क्वालिटी वाला, ठीक है। और एक तो पॉइंट देखिए, there should be light volume on the first candle and heavy volume on the last candle. और ये जो कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है ना Evening Star, तो इसमें जो पहला वाला कैंडल में लाइट वॉल्यूम होगा और थर्ड लास्ट वाले कैंडल में हेवी वॉल्यूम होगा। हेवी वॉल्यूम से ये फॉर्मेशन हुआ होगा। तो भाई ये आइडियल एक तो है Evening Star. और एक बात है, मतलब देखिए जब भी एक स्टार फॉर्मेशन होता है, स्टार का तो क्राइटेरिया ही है, क्राइटेरिया ही है कि वो एक तो स्मॉल रियल बॉडी फॉर्मेशन करेगा और जो उसके पहले वाला जो कैंडल होगा उससे थोड़ा सा गैप अप खुलेगा, गैप अप खुलेगा, ठीक है। यहाँ पर गैप अप है, गैप है, तो यहाँ पर एक तो पॉइंट है कि मतलब ये जो सेकंड और थर्ड कैंडल में जो गैप है ना, ये ना होने से भी ये इवनिंग कैंडल हो सकता है। अगर गैप है तो ये एक तो आइडियल, अ, इवनिंग पैटर्न है, ठीक है। ये जैसे यहाँ पर गैप है, यहाँ पर गैप है, तो ये एक तो आइडियल इवनिंग पैटर्न है। अगर यहाँ पर तो गैप रहेगा जैसे भी, अगर यहाँ पर गैप नहीं रह रहा है तो भी कोई बात नहीं, वो वीक नहीं कर रहा है इवनिंग पैटर्न को, लेकिन वो आइडियल है। अगर यहाँ पर गैप रह रहा है तो भाई अच्छा वाला इवनिंग पैटर्न है, ठीक है, Evening Star का पैटर्न है, ठीक है। देखिए यहाँ पर जैसे दर्शाया गया है, एक तो ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन हुआ, फिर एक तो स्टार फॉर्मेशन हुआ, तो भाई स्टार फॉर्मेशन हो रहा है तो यहाँ पर तो ऑब्वियसली गैप रहेगा, तो रहा है। लेकिन ये जो थर्ड कैंडल है इसमें और स्टार में कुछ कोई भी गैप नहीं है, तो भाई ये आइडियल Evening Star नहीं है, लेकिन है, ये वैलिड है, लेकिन आइडियल वाला नहीं है। अगर इसमें गैप रहता है तो भाई फाइव स्टार वाला इवनिंग पैटर्न है, ये फोर स्टार बोल सकते हैं इसको, फोर स्टार वाला, अ, Evening Star बोल सकते हैं। लेकिन अगर गैप रह रहा है ये सेकंड रियल बॉडी और थर्ड रियल बॉडी के अंदर, तो उसको हम आइडियल मानेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस कहाँ पर है? The highest high of the three candle represents the resistance. ये तीनों का जो हाईएस्ट प्राइस बना होगा ना, उसको हम रेजिस्टेंस बोलेंगे। क्यों? अरे भाई मार्केट ऊपर जा रहा था, मैं क्या किया, मार्केट तो ऊपर जा रहा था, मैंने सोचा अरे भाई यहाँ पर ले लेता हूँ, मार्केट जा रहा है, मेरा भी पैसा मिलेगा, तो मैं यहाँ पर एंट्री ले लिया, ठीक है। यहाँ पर एंट्री लेने के बाद ये स्टार एक तो फॉर्मेशन हुआ। तो भाई जैसे बाकी भी बुल्स के, जैसे मैं भी सोचा कि नहीं नहीं अभी ये स्टार फॉर्मेशन हुआ है, इसके बाद भी बुलिश हो सकता है। मैं थोड़ा अड़ियल था ना तभी समय, तभी मैं सोचा कि और ऊपर जाएगा, तो यहाँ पर मैंने सेल नहीं किया। फिर क्या हुआ उसके बाद वाला दिन एक तो इतना बड़ा कैंडल हो गया। सपोज कीजिए यहाँ पर प्राइस है हंड्रेड रुपीज, रुपीज हंड्रेड, और यहाँ पर प्राइस है सिक्सटी, सिक्सटी तो नहीं, नाइन्टी फाइव पकड़, नाइन्टी पकड़ लीजिए, है ना, हुआ नाइन्टी, यहाँ पर प्राइस है नाइन्टी। तो क्या हो रहा है, मेरे को रिस्क पड़ जा रहा है दस रुपए का, बहुत बड़ा रिस्क है दस रुपए। तो भाई मैं क्या करूं, मेरा मुंडी खराब हो गया, क्या करूं, यहाँ पर निकल जाऊं या क्या करूं, क्या करूं, आप बता, बता सकते हो? नहीं बता सकते हो, बोल रहा हूं। ये जो Evening Star पैटर्न बन, बन गया ना, इसके बाद केस वन इससे एक ठो पैटर्न बन सकता है, रेड कैंडल इसके बाद आ सकता है और मार्केट गिर सकता है, या तो फिर, या तो फिर मार्केट ऐसे ऊपर जाके ये रेजिस्टेंस को टच करके फिर से नीचे आ सकता है। ये दो ठो केस हैं, ये केस वन है, ये केस, ये केस टू है, ठीक है, ये केस टू, ये केस वन, ठीक है। ये Evening Star पैटर्न फॉर्मेशन होने के बाद मार्केट ये संकेत दे रहा है कि मार्केट नीचे जाएगा, लेकिन भाई मैंने यहाँ पर खरीद लिया है तो थोड़ा लॉस हो रहा है। तो भाई मेरे को अगर थोड़ा सा प्रॉफिट, थोड़ा लॉस को थोड़ा कम करने के लिए भाई मैं थोड़ा, थोड़ा सा वेट कर सकते हैं हम, रेजिस्टेंस को टच करके नीचे आएगा मार्केट, ऐसे भी होता है, ठीक है। ये रेजिस्टेंस को टच करेगा फिर नीचे मार्केट आएगा, ठीक है। अगर ये रेजिस्टेंस को तोड़ता है तो भाई ये फॉल्स पैटर्न है Evening Star का। Generally most of the times ऐसा नहीं होता है, पैटर्न्स को नहीं तोड़ता है, लेकिन अगर तोड़ेगा तो ये भाई फॉल्स पैटर्न है, आप बुलिश हो सकते हो। अगर आपको अगर थोड़ा रिस्क थोड़ा ज्यादा हो रहा है तो आप थोड़ा वेट कर सकते हो यहाँ पर रिटेस्ट होने के लिए, करेक्शन देने के लिए यहाँ पर, तो आपका थोड़ा जो लॉस हो रहा है वो थोड़ा घट जाए, ठीक है, और घट जाए अब और तभी आप सेल कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर थोड़ा रिट्रेसमेंट दिया और 90 से 95 हो गया, तो फाइव रुपीज लॉस हो रहा है, तो आप इजीली आप खरीद सकते हो, ठीक है।
भाई सुनो, अगर आपको जितना में जितना में रिस्क में ज़्यादा टेंशन नहीं हो रहा है ना, अगर एक लाख रुपए है आपके पास और एक हज़ार से आपको टेंशन नहीं पहुँच रहा है तो भाई उतना ही रिस्क रखो। ज़्यादा का रिस्क मत रखो। ज़्यादा रिस्क रखोगे तो साइकोलॉजी गड़बड़ हो जाएगा, तभी आपका सब गड़बड़ होगा। ठीक है, अगर साइकोलॉजी ठीक है तो आप सभी ठीक कर सकते हो। टेक्निकल लगाओ या ना लगाओ, लेकिन साइकोलॉजी अपना ठीक रखो, ठंडा दिमाग रखो, ठीक है। आशा करता हूँ आप वीडियो से कुछ थोड़ा भी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर कुछ मिला है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का घंटी दबा दीजिए। और मैं रोज रोज वीडियो डाल रहा हूँ, एक दिन का भी स्किप नहीं ले रहा हूँ। दो एक दिन में एक दिन में दो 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 वीडियो, एक तो स्ट्रैटेजी का और एक तो technicalanalysis का। अगर आप एडवांस वाले हो तो आप मेरे स्ट्रेटेजी को देख सकते हो, वहां पर थोड़ा पॉइंट मैं बताया हूँ, अच्छा अच्छा पॉइंट तो आप देख सकते हो। मार्केट कैसे स्ट्रेटेजी बताता हूँ, ऑप्शन का कैसे प्ले करना है, क्या कुछ करना है, तो आप देख सकते हो। अच्छा तो नहीं, आपको अच्छा लगा तो अच्छा है, आपको बुरा लगा तो बुरा है वो, ठीक है। तो ठीक है, मैं ऐसे ही वीडियो डालते रहूंगा। ये जापानीज कैंडलस्टिक खत्म हो जाएगा तो ट्रेडिंग इन द जोन का बुक भी कंप्लीट करने का कोशिश करूंगा जल्दी से। अगर आपको साइकोलॉजी का पॉइंट्स चाहिए और ट्रेडिंग इन द जोन्स का बुक समझना है तो कमेंट में लिखिए, ठीक है। और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ये देखिए यहाँ पर मैंने सजेस्ट भी कर दिया है वीडियो आपको, पिछले वाले वीडियो। अगर आप पिछले वाला video morning pattern, morning star pattern ये सब नहीं देखे हो तो देख लो, यहाँ पर सजेस्ट कर दिया हूँ। यहाँ पर जैसे कि आप पर, आ, आपके ऊपर यहाँ पर स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। ओके, तो ठीक है, कल मिलते हैं। इतने के साथ मैं आपसे अलविदा रहता हूँ।